सूत्रों के हवाले से खबर यह भी आ रही है कि Deepak Bavriya से बदसलूकी को लेकर कांग्रेस अध्यक्ष Rahul gandi ने आज दिल्ली में एमपी कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं की बैठक बुलाई है। प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष Kamalnath, नेता प्रतिपक्ष Ajay Singh, चुनाव अभियान समिति के संयोजक ज्योतिरादित्य सिंधिया, पूर्व प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अरुण यादव, प्रदेश कांग्रेस के प्रभारी Deepak Bavriya समेत प्रदेश कांग्रेस के कई दिग्गज नेता बैठक में मौजूद रहेंगे। बताया जा रहा है कि एमपी कांग्रेस की गुटबाजी पर चर्चा होगी। ये बैठक थोड़ी देर में शुरू भी होने वाली है। तो इस गुटबाजी को दूर कैसे किया जाए, कहीं गुटबाजी का खामियाजा ना उठाना पड़ जाए, इसी को लेकर के अब आज एक बैठक हो रही है। Rahul gandi इस बैठक में एमपी के कांग्रेस के तमाम बड़े नेताओं से बातचीत करेंगे। जिस तरह से धक्का मुक्की की गई Deepak Bavriya के साथ, जो कुछ हुआ जब उन्होंने नाम ले लिया Kamalnath और ज्योतिरादित्य सिंधिया का कि चुनाव जीतने के बाद अगर मुख्यमंत्री की हम बात करें तो ये दो नाम आते हैं, उसके बाद किस तरह से समर्थक भड़क गए वो देखने को मिला था। इस बीच बावरिया के साथ हुई धक्का मुक्की पर मीडिया में आई रिपोर्ट पर संज्ञान लेते हुए Madhya Pradesh के गृहमंत्री भूपेंद्र सिंह ने बावरिया को पत्र लिखकर उनसे अनुरोध किया है कि यदि वो चाहें तो सरकार से अपनी सुरक्षा के लिए आवेदन कर सकते हैं, सरकार उन्हें सुरक्षा देगी। हालांकि प्रदेश कांग्रेस मीडिया प्रभारी ने इस घटना को बीजेपी प्रायोजित बताया। उन्होंने कहा कि गृह मंत्री की जिम्मेदारी सबसे पहले प्रदेश की बेटियों को सुरक्षा देने की है, जिनके साथ हर रोज प्रदेश में बलात्कार हो रहे हैं। बेटियों को सुरक्षा तो दे नहीं पाए, बावरिया को देने की बात कह रहे हैं। तो ये देखिए किस तरह से जब यहां पर आपको बताएं कि एमपी के गृह मंत्री भूपेंद्र सिंह की ओर से ये बात कही गई कि अगर लगता है Deepak Bavriya को कि उनको सुरक्षा की जरूरत है तो सरकार उनको सुरक्षा प्रदान करेगी, लेकिन यहां पर किस तरह से इसी बात पर सीधा सीधा उन्होंने मजे ले लिए। साफ तौर पे कह रहे हैं कि हम मुझे क्या सुरक्षा दे पाएंगे जब एमपी में आपकी बेटियां ही सुरक्षित नहीं है। अगर सुरक्षा देनी है तो उन बेटियों को सुरक्षा दीजिए, मुझे क्या आप सुरक्षित कर पाएंगे जब आपके ही कहें कि राज्य में बेटियां सुरक्षित नहीं और आप मुझे सुरक्षा देने की बात करते हैं। तो किस तरह से चुटकी ली गई है एमपी के गृह मंत्री भूपेंद्र सिंह की बात पर Deepak Bavriya की ओर से, वो साफ तौर पर देखने को मिलता है। चिट्ठी लिखी गई थी बकायदा एमपी के गृह मंत्री भूपेंद्र सिंह की ओर से। जो कुछ भी हुआ Deepak Bavriya के साथ, जो जिस तरह की धक्का मुक्की हुई है, उसके बाद यहां पर कोशिश हो रही थी बीजेपी की ओर से कि कहीं ना कहीं जो एक ये क्या एक गुटबाजी है, इसका क्या फायदा उठाने की भी कोशिश हो रही थी। कई चीजें जो आप निकलकर सामने आ रही हैं। फिलहाल इस बात पर चुटकी भी ली गई है Deepak Bavriya की ओर से और वो साफ साफ कह रहे हैं कि प्रदेश में बेटियां सुरक्षित नहीं है, अगर सुरक्षा देनी है तो उनको दो, आप मुझे क्या सुरक्षा दे पाएंगे अगर उस प्रदेश में लगातार बेटियों के साथ बलात्कार हो रहे हैं, बेटियां सुरक्षित हैं, आए दिन उनके साथ इस तरीके की घटना देखने को मिल रही है और आप मुझे सुरक्षा देने की बात करते हैं। और संदीप भमरकर इस वक्त सीधे हमारे साथ जुड़ चुके हैं। संदीप, ये कहें कि बातों ही बातों में सवाल भी कर गए यहां पर सीधे सीधे Deepak Bavriya भूपेंद्र सिंह से।
बिल्कुल ये सवाल कर दिया गया है और जिस तरह से ये नाराज़गी का सामना बाबरिया को करना पड़ा है, उसके बाद में सियासत का एक रूप इसे देख सकते हैं, क्योंकि भूपेंद्र सिंह आसानी से आमतौर पर लेटर नहीं लिखते हैं और आमतौर पर बयान भी नहीं देते हैं, लेकिन गृहमंत्री ने इस तरह का बयान दिया है ना, काफ़ी सोच समझ कर ये बातें कही है। और बावरिया ने भी और कांग्रेस ने भी जिस तरह से उसको डिफेंस किया है बावरिया का इस पूरे घटनाक्रम का, तो उससे ये ऐसा लग रहा है कि ये जो सियासत है आने वाले दिनों में और भी गर्म होने वाली है। Madhya Pradesh में चुनाव होने हैं और चुनावी राजनीति सरगर्म है, नेता अपने दौरे कर रहे हैं और ऐसे में यदि कहीं पर भी नाराज़गी जैसा माहौल देखने को मिलेगा या कार्यकर्ताओं के नेताओं के खिलाफ में नारेबाजी देखने को मिलेगी तो ज़रूर इस तरह की सियासत और भड़केगी।
और यहाँ तो सीधा सीधा एक बार फिर से ये कहें कि बताने की कोशिश हो गई है कि बेटियां सुरक्षित नहीं है, आप उनको तो सुरक्षा नहीं दे पा रहे, मेरी सुरक्षा की बात कर रहे हैं। सीधा सीधा लॉ एंड ऑर्डर को लेकर के सवाल उठा दिए गए गृह मंत्री के ऊपर ही, भूपेंद्र सिंह के ऊपर।
बिल्कुल, चूंकि ये बयान गृह मंत्री की तरफ से आया था, लेटर उन्होंने दिया था, इसीलिए अब उन्हें ही घेरने की कोशिश है। और Madhya Pradesh में लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति हम देख चुके हैं, Madhya Pradesh में किस तरह से हिंसा भड़क रही है, मॉब लिंचिंग की घटनाएं बढ़ रही हैं, नाबालिगों के साथ में बलात्कार की घटनाएं बढ़ी है। तो कांग्रेस ने जिस अंदाज में गृह मंत्री को घेरा है, ये उल्टा गृह मंत्री घिरते हुए नजर आए थे। हालांकि कोशिश जरूर थी भूपेंद्र सिंह की कि वो कांग्रेस को लपेटे में ले, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जिस तरह से आक्रामक हुई है कांग्रेस और खुद Deepak Bavriya और खुद कांग्रेस के दूसरे बड़े दिग्गज लीडर्स, उससे ऐसा लगा है कि अब भूपेंद्र सिंह के जरिए Madhya Pradesh की कानून व्यवस्था पर सवाल उठा दिए गए हैं।
संदीप, बड़ा अहम हो जाता है चुनाव से पहले कांग्रेस के अंदर जो कुछ भी देखने को मिल रहा है वो कहीं ना कहीं क्या कांग्रेस के लिए चिंता बढ़ाने वाला नहीं है? कैसे इस गुटबाजी को दूर करने की कोशिश होगी और उस दिन हुआ क्या था?
देखिए, कांग्रेस में आमतौर पर टिकट मांगने के लिए इस तरह से नारेबाजी की जाती है। Deepak Bavriya उनको इग्नोर कर रहे थे और इग्नोरेंस की वजह से ये ज़्यादा आक्रामक हो गए और Deepak Bavriya के खिलाफ में उनको धक्का मुक्की का सामना या उन नेताओं के, उन समर्थकों की भीड़ की नाराज़गी का सामना उनको करना पड़ा था। और ये मुश्किल काम है क्योंकि कांग्रेस की परंपरा रही है जब भी टिकट के लिए दावेदारी पेश की जाती है तो दो गुट जब भी आमने सामने आते हैं या नेता की इग्नोरेंस अगर दिखाई देती है तो ऐसे में उन नेताओं की, समर्थकों की, दावेदारों की नाराजगी झेलनी पड़ती है। Deepak Bavriya के जरिए ये पहला मामला निकलकर सामने आया है। जब जमीन पर यदि कोई नेता पहुंचेंगे, दावेदारों से सामना होगा तो उनको कार्यकर्ताओं की नाराजगी भी झेलनी पड़ेगी। लेकिन ये सब इतना आसान नहीं होगा क्योंकि कांग्रेस की तरफ से जब से Kamalnath ने अपनी कमान अपने हाथ में ली है और उसके बाद में कोऑर्डिनेशन का एक जिम्मा दिग्विजय सिंह को दिया गया है। ऐसे में भापने की यही कोशिश हो रही है कि यदि कहीं पर गुटबाजी है, नाराजगी है या कोई खेमा नाराज नजर आता है, आपाधापी या धक्का मुक्की पर आमादा नजर आता है, तो ऐसे में कोऑर्डिनेशन कमेटी अपना काम शुरू कर देगी।
संदीप, गुटबाजी किस तरीके से है वो तो साफ तौर पर नजर आ रहा है। जो कुछ हुआ है वो दिखा रहा है कि किस तरीके से एका नहीं है कांग्रेस के अंदर। Madhya Pradesh में दो नाम निकलकर क्या सामने आए, वहां पर धक्का मुक्की शुरू कर दी जाती है और इसी को लेकर Rahul gandi आज बैठक कर रहे हैं Madhya Pradesh कांग्रेस के बड़े लीडर्स के साथ। क्या वाकई में इस बैठक के बाद माने मनमुटाव दूर हो जाएगा या ये एक समस्या का विषय बन जाएगा भविष्य में कांग्रेस के लिए? तमाम सवाल यहां पर उठ खड़े हुए हैं जो मामला निकलकर सामने आया। संदीप, जानकारी देने के लिए धन्यवाद।